Books That Speak में आप सभी का स्वागत है। Ammini Unni जाना चाहे खेलने को। अम्मा, अच्छन और वो दो। कब से घर के अंदर बैठे? school गए हैं बीते अरसे। चेरी अम्मा भी न दिखती अब, जाने बाहर जाना हो कब? सुनते हैं कहानी घर पर। Original story at home by Pratham Books. कहानी लिखी है Shweta Ganesh Kumar. चित्रांकन Annada Menon. हिंदी में अनुवाद Vasundhara Bahuguna. कहानी सुना रही है Asawari Doshi. कुर्र कुर्र कुर्र। Ammini की आंखों से निंदिया फुर फुर फुर। खिड़की के बाहर आम के पेड़ पर घोंसला बनाती, शोर करती। चेम्बोतहु ने Ammini को नींद से जगा दिया। अरे, कल रात मैं school की वर्दी इस्त्री करना भूल गई। वो सोच ही रही थी कि अचानक उसे ख्याल आया, अब तो school ऑनलाइन हो गया है। धत तेरे की, वो बड़बड़ाई। अच्छन नीचे रसोई में गर्मा-गर्म इडली और कॉफी तैयार कर रहे हैं। Ammini दौड़कर अच्छन के गले लग जाती है। काश आज हम घर से बाहर जा पाए, थोड़ी सी सैर तो सेहत के लिए अच्छी है ना, उसने सोचा। अच्छन, इडली कितनी स्वादिष्ट बनाते हैं आप, Ammini ने अच्छन से मुस्कुराकर कहा। तभी उसका छोटा भाई Unni भी आंखें मलते हुए रसोई घर में पहुंचा। कमला चेरी अम्मा, वो धीरे से बोलता हुआ अपनी प्यारी बुआ को ढूंढ रहा था। Unni, कमला चेरियम्मा अभी अस्पताल में काम कर रही है। उन्होंने कहा है कि जैसे ही अस्पताल के मरीज ठीक होने लगेंगे वो फौरन तुम्हारे पास खेलने आ जाएंगी, अच्छन ने कहा। Unni का चेहरा उतर आया। दरअसल कमला चेरियम्मा अस्पताल में नर्स है। कई हफ्तों से वो घर नहीं आ सकी है। Unni, आओ हम बगिया के फूलों को देखें। Ammini ने अपने छोटे भाई का हाथ थामा। अरे देखो, अराली खिल गया। वो देखो Unni, उसके बीच में वो पीला रंग भरा है। अब देखना कैसे मधुमक्खियां इस पर भिनभिनाएंगी। और टेची के गुच्छों से पेड़ कैसे लदा हुआ है। Ammini खुश होकर बोली, मैडम कहती है इसको अंग्रेजी में जंगल फ्लेम कहते हैं।
अरे बच्चों, क्या हाल है? अब्बू चाचा, आपका ये मास्क तो बहुत अच्छा है, Ammini बोली। अबू चाचा ने Ammini Unni को जोरदार सल्यूट किया। क्या कर रहे हो तुम दोनों? फूलों को देख रहे हैं, Ammini बोली। अरे आपकी पुलिस वाली गाड़ी किधर गई? थक कर चूर है, अभी आराम फरमा रही है, रात भर वहां काम जो करती रही, अबू चाचा ने कहा। और तुम दोनों घर पर ही रहना, नहीं तो वो गाड़ी सोते से जाग जाएगी और हुई हुई शोर मचाने लगेगी। फिर अबू चाचा अपनी अम्मी जीनत काकी के घर के अंदर चले गए। हम्म, बस कुछ ही दिनों में ईद है। देखो इस बार जीनत काकी के हाथ की स्वादिष्ट बिरयानी और शीरखुरमा खाने को नसीब होंगे भी कि नहीं। नन्ही Ammini ने गहरी सांस भरते हुए सोचा। Ammini, school का समय हो गया, अम्मा ने कहा। नमस्ते मैडम, Ammini ने लैपटॉप के सामने बैठते हुए कहा। कैसी अजीब दुनिया है, कितना अजीब दौर। Ammini और उसके सहपाठी अब एक दूसरे से केवल ऑनलाइन मिलजुल पाते हैं। स्क्रीन पर बने नन्हे नन्हे चौकोर खाने नुमा खिड़कियों से मानो हर बच्चा एक दूसरे से बात कर रहा था। Ammini की खास दोस्त नीना तो हर दिन ऑनलाइन कक्षा कर ही नहीं पाती थी। दरअसल नीना और उसका बड़ा भाई दोनों एक ही लैपटॉप इस्तेमाल करते हैं। नीना हफ्ते में बस दो दिन ही कक्षा में आ पाती थी। Ammini नीना को खूब याद करती है, पर उससे भी ज़्यादा Ammini school को याद करती है। मानो कई साल पहले की बात हो जब Ammini और Unni गीगी चेतन के रिक्शे पर बैठकर school जाया करते थे। कैसे वो और नीना school के मैदान में उछल कूद करते थे, कैसे नीना और वो एक दूसरे का डिब्बा मिल बांट कर खाते थे, और उसका वो रंगों का डब्बा जो अभी भी school में उसके मेज के दराज के अंदर पड़ा है। पता नहीं अब वो उसे कभी वापस मिलेंगे भी कि नहीं। Ammini वो सब फिर से करना चाहती थी। school ठीक दोपहर के खाने के समय खत्म होगा। चीची, हम बाहर मैदान में खेलने जाएंगे ना? Unni ने Ammini से पूछा। Ammini ने आस भरी नजरों से अम्मा की ओर देखा। अम्मा ने ना में सिर हिला दिया। ओ ओ।
अच्छा Unni, चलो हम ज्वालामुखी के लावा वाला खेल खेलेंगे। अम्मा ने सिखाया था ना कैसे खेलना है, याद है ना? Ammini और उसका छोटा भाई Unni घर भर में फुरफुर भाग रहे थे। गद्दे, कुशन, तकिए, कंबल इकट्ठा करके अपने सभी खिलौनों को कमरे में जगह जगह रखने लगे। चले चलो Unni, हमें इन बेजुबान जानवरों को लावा से बचाना है। और याद रहे, जिधर जिधर फर्श है वही खेल में लावा है। बड़ा मजा आया खेल के, है ना? Ammini ने Unni से पूछा। छोटे Unni ने मुस्कुराकर सिर हिलाया। दोनों बच्चे कंबल और कुशनों के ऊपर अपने खिलौने, जानवर समेटे लेटकर आराम कर रहे थे। हाँ, मगर मुझे मैदान के झूमते हरे भरे घास याद आते हैं चेची, Unni बोला। मुझे भी तो, Ammini ने कहा। और समुद्र का वो सुंदर तट, बुढ़िया के बाल, गुब्बारे और अम्मुम्मा और अपुप्पन भी बहुत याद आते हैं। अचानक दोनों शांत होकर सोचने लगे, कैसा होगा जब एक बार फिर हम नाना नानी से मिल पाएंगे, झूला झूल पाएंगे और मैदान में इधर उधर दौड़ पाएंगे। सूरज अब बिल्कुल एक नारंगी कंचे की तरह आसमान में दिख रहा है। शाम हो चली है। Ammini सोचती है, इस समय हम सैर करने बाहर जाया करते थे। कितने दिनों से बाहर जाने वाले जूते भी नहीं पहने। अम्मा और अच्छन सोफे पर बैठे गाने सुन रहे हैं। Ammini और Unni हाथ पकड़ दौड़कर अम्मा और अच्छन के बीच में जा बैठे। एक दिन हम फिर से सैर पर जा सकेंगे और समुद्र के किनारे भी घूमेंगे, Ammini सोचती है। मगर तब तक मैं अम्मा, अच्छन और Unni के साथ इतना समय बिताकर खुश हूँ। कैसी लगी कहानी बच्चों? और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए हमारा channel Books That Speak पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग सारे पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। तो मिलते हैं फिर अगली कहानी में। तब तक के लिए बाय बाय, शुक्रिया।